हेलो दियर फ्रेंड्स वेलकम टू पड़ाई से दोस्ती यूट्यूब चानल आज के इस वीडियो सेशन में मैं आपको एक इंट्रेस्टिंग जॉब ओपर्चुनिटी के बारे में बताने जा रहा हूँ यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे डाला है गति शक्ति ओपिशल वेबसाइट गति शक्ति एक एक एसा जियो स्पेशल पोर्टल है जोकी गवर्मेंट ऑफ इंडिया ने लॉंच किया है जो भी गवर्मेंट की अलग-अलग 16 मिनिस्ट्री जे उन सब के कामों को ए गति शक्ति का पेज यहाँ पे और यह जो गति शक्ति का का पूरा प्लैटिपयर में यह प्लैटिपोर्म गवर्मेंट एक और एट्रोनोमस बडी है उसके साथ मिल कर रन कर रही है उसका नाम है 202 बाइसे एक यह तो इसका फुल पॉरर्म क्या है यह हम यह भी हम छी लेकिन फिलाल में यहां पे क्लिक कर रहा हूँ आप दूसरे उसके ओपिशल वेबसाइट पर जाएंगे पर इस इंस्टिूट के बारे में आप यहां पे देख सकते हूँ यह है इंस्टिूट जिसका नाम है भास्कर अचार्या National Institute for Space Applications and Geo Informatics तो ये वाले organization के साथ मिलके Government of India ने गतिशक्ती प्रोग्राम का ये जो पोर्टल है ये लॉंच किया है और इसी particular institute में आपको ये दोन notice यहाँ पे आप देख सकते हूँ उनके website पे notice goal पे तो ये trainee interns के लिए vacancy है और project analyst के लिए vacancies है तो इसके बारे में हम detail चर्चा करेंगे तो चलो start करते दोस्तों सबसे बेली तो हम देखेंगे job description related to project analyst तो project analyst या project intern का जो जो जोब है उसके लेटेड जो notification है गतिशक्ती पोर्टल पे उसके बारे में देखते है तो दोस्तों ये जो भासकर अचारे national institute for space application and geo informatics है तो इस institute में project analyst का ये job है या पे आप देख सकते हो position है project analyst training 6 मन्त का ये आपका job होगा या आपे 10,000 per month step in दिया जाएगा और इसको apply करने की जो last date है वो है 15th of December 2021 ओके आपको क्या करना है आपका जो CV है इस mail ID पे आपको बेजना है after successful completion of 3 months training और internship in case any recruitment or vacancies arises under the project by SEC and may hold an assessment test and interview to hire suitable trainee और intern at fixed renumeration on contract basis तीन मेने के बाद दोस्तों ये इस particular organization में कोई vacancies निकल दिये तो वो लोग पेरे जो आप as a trainee project trainee लगे हो तो पहले आपका internal test और interview लेंगे और उसके basis पे वो vacancy feel करने का प्रयास करेंगे एसा यहाँ पे उन्होंने बताया है यहाँ पे आप देख सकते हो job role आपका क्या होने वाला है job को overview यहाँ पे दिया है और job के responsibilities के बारे में भी यहाँ पे detail में दे रखा है required qualification आपका education qualification और आपको क्या skills होने चाहिए इस job के लिए उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है आप देख सकते हो दोस्तों अगर आप bachelor of engineering आपने किया है बिटेक के आए, BBA के आए, bachelor of business administration उसके अलावा BMS या BBM के आए, तो आप इस particular job के लिए eligible हो और आपके जो skills है उसके बारे में भी आप दे रखा है job के लिए कुन से skill आपके पास होने चाहिए आपका communication और writing skill अच्छा होना चाहिए आपके जो documentation skill है वो उनको required है fundamental analytical and conceptual thinking skill experience creating, detailed report and giving presentation आपको report बना नियानी चाहिए और जो presentation होता है corporate presentation उसका आपको थोड़ा practice होना चाहिए project in IT and e-governance के बारे में अगर आपने इस से पहले कही काम किया है या उस तरीके का आपका कोई project है तो आपको यहाँ select होने के chances आपके ज़्यादा रहेंगे तो इस तरीके से दोस्तो यह चोटा सा notification था जो भी candidate है इस particular post के लिए eligible है वो pressure भी हो तो भी आप यह apply कर सकते है ओके यह experience and skill के बारे में देख के ज़्यादा डरनी के आउशकता बिलकुल नहीं है यह skill आप में already होते हैं जिन बंदे ने graduation किया है तो धिरे धिरे वो skill और अच्छे होते जाते हैं निखरते जाते हैं do apply for the post if you have this particular degree in your graduation BE in any field, BTEC in any field, BBA, BMS और BBM तो यह degree अगर आपके पास है तो definitely आप यह apply कीजे अगर आप फ्रेशर है तो भी आप apply कर सकते हो आपको यह stipend मिलेगा छे मंद के लिए यह project analyst का job आप ले सकते हो तो यही था दोस्तों आज का वीडियो मिलते दोस्तों हमारे AC अगले informative session में धन्यवाद, have a great day